स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज हम बात करेंगे नवग्रह के बारे में। यदि जो हमारी नौ ग्रह हैं वो हमारे यदि अनुकूल न हो तो कई बार क्या है कि हम नौ ग्रहों से परेशान हो जाते हैं। तो उनके लिए एक ही उपाय है कि हमें सभी नौ ग्रहों को अगर अपने अनुकूल करना हो तो उसके लिए एक मंत्र आता है। वह मंत्र यदि हम सुबह शाम जब भी आपको समय मिलता है, यदि उसको पढ़ते हैं, उसका मनन करते हैं, भगवान के सामने बैठकर नवग्रह की अनुकूल होने की प्रार्थना करते हैं, तो इस मंत्र को पढ़ने से उसकी सारी की सारी इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं और नवग्रह उनके अनुकूल होने लग जाते हैं। थोड़ा समय लगता है, लेकिन धीरे धीरे करके यह नवग्रह जो भी हैं वो इस मंत्र के द्वारा मनुष्य के अनुकूल हो जाते हैं। तो यह जो नवग्रह का जो मंत्र है यह इस प्रकार से है। सूर्यः शौर्यमथेन्दुरुचपदवीं शनमङ्गलं मङ्गलः सद्बुद्धिश्च बुधो गुरुश्च गुरुतां शुक्रः सुखं शं शनिः राहुर्बाहुबलं करोतु सततं केतुकुलोऽस्यान्युतं नित्यं प्रीतिकरा भवन्तु मम ते सर्वे अनुकूला ग्रहा। आयुश्च विद्या च तथा सुखं च धर्मार्थलाभो बहुपुत्रतां च शत्रुक्षयं राजसु पूज्यताश्च तुष्टागरा क्षेमकरा भवन्तु। ब्रह्मा मुरारी प्रान्तकारे भानु शशि भूमिसुतो बुधश्च।
गुरुश्च सुग्रह शनिराहुकेतु सर्वे ग्रहा शान्तिकरा भवन्तु। गणाधिपो भानुशशाङ्कभूषिता बुधो गुरुभार्गवसूर्यनन्दनः। राहुश्च केतु परं नवग्रह कुर्वन्तु ते पूर्णमनोरथः सदा।